Hello everyone, welcome to Shine Academy. तो आज के वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं class 10 की exercise 14.1। इस एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए आपको जो इससे पहले वाला वीडियो था जिसमें मैंने Mean of Grouped Data निकालना सिखाया था, वो आपको अच्छी तरीके से आना चाहिए। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आई बटन पर वो वीडियो आ रहा है। मैं बोलूँगा कि पहले आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिए, तभी आप इस वीडियो के सवालों को अच्छी तरीके से सीख पाएंगे। इसके अलावा अगर आप statistics का चैप्टर जीरो लेवल से सीखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है, आप statistics की प्लेलिस्ट को शुरू से देख सकते हैं। मेरी गारंटी है कि आपको पूरा का पूरा statistics अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो अब हम exercise 14.1 के सॉल्यूशन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में हमको बोल रहा है कि एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स ने एनवायरनमेंट अवेयरनेस प्रोग्राम किया, जिसके लिए उन्होंने एक सर्वे किया और उस सर्वे में उन्होंने 20 घरों में जाके देखा कि नंबर ऑफ प्लांट्स कितने हैं। तो नंबर ऑफ प्लांट जैसे कि किसी घर में 2 प्लांट थे तो 0 से 2 के बीच में एक क्लास बन गई, 2 से 4 के बीच में एक क्लास बन गई। इस तरीके से आपके सामने डाटा है और हमको इस डाटा का मीन निकालना है और एंड में बताना है कि कौन सा मेथड आप यूज़ करोगे। तो देखो कौन सा मेथड यूज़ करेंगे उसके लिए आप डायरेक्टली देख सकते हो कि यहाँ पे हम डायरेक्ट मेथड इस्तेमाल करेंगे मीन निकालने के लिए, क्योंकि ये जो वैल्यूज़ हैं वो काफ़ी छोटी हैं। तो बोलेंगे कि वैल्यूज़ आर स्मॉल, इसीलिए डायरेक्ट मेथड इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि कैलकुलेशन करने में दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपने पिछला वीडियो देखा है जिसमें मैंने बताया था कि किस तरीके से जो 3 मेथड होते हैं कैलकुलेशन के हिसाब से हम बाकी के 2 मेथड्स इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं बहुत ही सिंपल कैलकुलेशन है, तो इजीली हम डायरेक्ट मेथड इस्तेमाल कर सकते हैं, फालतू की झंझट में क्यों पड़े। अब डायरेक्ट मेथड इस्तेमाल करने के लिए हमको क्लास बनानी पड़ेगी, हमने क्लास बना ली। एफ आई बनाना पड़ेगा, हमने एफ आई बना लिया। अब आपको यहाँ पे क्लास मार्क लेना पड़ेगा। तो क्लास मार्क जैसा कि आपको पता है, ये जो क्लास होती है इसकी बीच वाली वैल्यू होती है, तो इस वाले की बीच वैल्यू दिख रही है मेरे को 1, इस वाले की दिख रही है मुझे 3, इसी तरीके से अब ये चलता जाएगा 5 7 9 11 और 13। अब आपको पता है कि डायरेक्ट मेथड से अगर आपको मीन निकालना है तो वो होता है sigma F I X I upon sigma F I. अब यहाँ पे एफ आई और एक्स आई की वैल्यू हमको मालूम है, पर हमको इनका क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे हम एफ आई एक्स आई का मल्टीप्लाई करके अपनी कॉलम बना लेते हैं। तो आप देखिए वन इंटू वन वन आ जाएगा, टू इंटू थ्री सिक्स आ जाएगा, वन इंटू फाइव फाइव आ जाएगा, five into seven thirty five आ जाएगा, six into nine fifty four आ जाएगा, two into eleven is twenty two और three into thirteen is thirty nine. तो इस तरीके से इसको हम ऐड कर लेंगे तो sigma F I X I की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। इसको ऐड करने के लिए आप लोग Mental Maths का इस्तेमाल करें। 30 और 50 हो जाएगा 80, 80 और 20 100 और 30 130 तो यहाँ से आ गया। अब बाकी की कर लेते हैं सिंगल डिजिट वाले, तो 1 और 6 7 और 5 12 और 5 17 और 6 23 और 9 बत्तीस, तो यहाँ से थर्टी टू आ गया, यानी कि ये टोटल हो गया वन सिक्सटी टू। तो इसको आप यहाँ पे सॉल्व करेंगे। सिग्मा एफ आई आप देख सकते हैं, क्योंकि बीस घरों की वैल्यू है तो मुझे पता है कि sigma F I total end में कितना आना चाहिए, ट्वेंटी। तो इसको आप यहाँ पे पुट करेंगे one sixty two upon twenty आ जाएगा। इसको आप दो से काट दो, नीचे आएगा दस, ऊपर काटेंगे तो एक सौ साठ का आधा अस्सी और दो का आधा एक, यानी कि eighty one by ten which is eight point one. तो मीन जो है वो हमारा आंसर आ गया है एट पॉइंट वन। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर वन हो चुका है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू में एक फैक्ट्री के पचास वर्कर्स की हमको डेली वेजेस दी गई है और इसमें हमको उनका मीन फाइंड करना है। अब यहाँ पर आप देखिए कि सौ से एक सौ बीस में बारह लोग हैं, एक सौ बीस से एक सौ चालीस में चौदह लोग हैं। इस तरीके से पचास लोगों का डाटा हमको गिवन है। तो सबसे पहले तो हम इस डाटा को बना लेंगे। जैसे कि आपको पता है हमको क्लास की टेबल बनानी पड़ेगी, एफ आई की बनानी पड़ेगी और Mean of Grouped Data है तो एक्स आई भी हमको लगेगा, यानी कि ये आ जाएगा इन दोनों के बीच का वैल्यू एक सौ दस, ये आ जाएगा एक सौ तीस, ये आ जाएगा एक सौ पचास, ये आ जाएगा एक सौ सत्तर, ये आ जाएगा एक सौ नब्बे। अब यहाँ पे हमको एक्स बार निकालना है और वो हम कौन से मेथड से निकालते हैं ये हमारे हाथ में होता है। तीन मेथड आपने पढ़े हैं, direct method, assumed mean method और स्टेप डेविएशन मेथड। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डायरेक्ट मेथड तो जो बिल्कुल की काम का नहीं है, क्योंकि कैलकुलेशन काफी लंबी हो जाएगी। आप इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे, इसको इससे करोगे, सबका ऐड करोगे, देख रहे हो कितनी बड़ी वैल्यू आने वाली है। तो पहला मेथड तो जो है वो जा चुका है। दूसरे की बात करते हैं अज्यूम्ड मीन की। तो अज्यूम्ड मीन काफी इस्तेमाल का हो सकता है, बट यहाँ पे मैं बोलूंगा कि इन सब में आप एक कॉमन फैक्टर देख रहे हैं, एक कॉमन फैक्टर देख रहे हैं जो कि किसका है, दस का। इसीलिए आपको स्टेप डेविएशन से इसको सॉल्व करना चाहिए, क्योंकि उसमें सबसे हमारी सिंपल कैलकुलेशन हो जाएगी। तो हम स्टेप डेविएशन से इसको सॉल्व कर देंगे। स्टेप डेविएशन लगाने के लिए यहाँ पे हमको सबसे पहले अपना यू आई डिफाइन करना पड़ेगा। वो कितना हो जाएगा, वो होता है X I minus A upon H. अब यहाँ पे हम अपना एच डिफाइन कर देते हैं। जो एच है मैं उसको ले रहा हूँ दस, क्योंकि आप देख रहे हैं कि कॉमन फैक्टर दस का है। इसके अलावा जो ए है उसको मैं ये वाली वैल्यू ले लेता हूँ। तो आप देखिए कि ये वैल्यू कितनी आएगी, एक सौ दस एक्स आई है, एक्स आई में से डेढ़ सौ माइनस करेंगे तो माइनस चालीस आएगा और डिवाइड बाय दस करेंगे तो माइनस का चार आएगा। ये कैलकुलेशन कैसे करी, तो आप देख रहे हैं यू आई जो है उसमें एक्स आई की वैल्यू यहाँ पे रखेंगे एक सौ दस माइनस ए हमने लिया है डेढ़ सौ को, तो डेढ़ सौ हमने कर दिया, और अपॉन एच की वैल्यू दस है, तो आप देखिए कि माइनस चालीस अपॉन दस कितना आ जाएगा, माइनस का चार। इसी तरीके से यहाँ पे हम करेंगे एक सौ तीस माइनस डेढ़ सौ अपॉन दस, तो वो आ जाएगा माइनस का टू। ये तो वैल्यू नीचे वाली जीरो होने वाली है। इसमें आप देखिए कितना आ जाएगा, प्लस का टू, और इसमें मुझे दिख रहा है प्लस का अब इस वाले मेथड से मीन निकालने के लिए मैंने आपको बताया था कि पहले आप अपना नकली वाला मीन निकाल लो एक्स एन बार, और फिर उससे असली वाला निकाल लेंगे। नकली वाला कैसे निकालते हैं, जैसे कि पहले निकालते थे sigma F I U I upon sigma F I, तो ये कितना आ रहा है वो तो आप बता ही सकते हो। सिग्मा एफ आई आप देख लो, क्योंकि 50 लोगों की बात कर रहा है तो सिग्मा एफ आई की वैल्यू मुझे पता है कितनी आनी चाहिए, 50। और sigma F I U I के लिए मैं क्या करूंगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं sigma F I U I भी निकाल लेता हूँ, पहले मैं एफ आई यू आई की वैल्यू निकाल लूंगा। ये कितना आ रहा है, F I into U I हम करेंगे तो पहली बार में आएगा बारह इंटू माइनस चार यानी कि माइनस का फोर्टी एट, चौदह इंटू दो माइनस का यानी कि माइनस का ट्वेंटी एट, और ये तो हो गया जीरो, और ये हो गया प्लस का बारह, और ये हो गया प्लस का चालीस। अब इसको हम ऐड कर देंगे तो आप देखो माइनस फोर्टी एट और प्लस फोर्टी तो बच गया माइनस का एट, और वो इसमें से गया तो प्लस का फोर, तो ये आ गया माइनस का ट्वेंटी फोर। इसको हम फिफ्टी से डिवाइड कर देंगे तो एक्स एन बार जो हमारा नकली है वो आ चुका है minus twenty four upon fifty. इसके बाद आपको पता है कि एक्स बार से असली वाले पे जाने के लिए क्या करते हैं। अगर आपने मेरा पुराना वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि एक्स एन जो नकली बार था उसमें पहले एच का मल्टीप्लाई और फिर उसके बाद इसमें प्लस अपन ए करेंगे और इस तरीके से हमारा जो असली एक्स बार है वो आ जाएगा। तो इसमें हम फटाफट से लिख देंगे माइनस का ट्वेंटी फोर अपॉन का फिफ्टी मल्टीप्लाइड बाय एच यानी कि दस और प्लस का ए यानी कि डेढ़ सौ। इस तरीके से ये इससे कट जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी फोर बाय फाइव यानी कि माइनस का फोर पॉइंट एट प्लस डेढ़ सौ, तो ये आ गया, अ, one forty six, sorry, one forty five point two. ये है हमारा आंसर। और इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर टू हो गया। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा कि नकली और असली की क्या कहानी है, वो मैंने पिछले वीडियोस में बताई थी। अगर आपको नहीं आता तो आप डायरेक्ट फार्मूला भी लगा सकते हैं जो कि आपको बुक में मिल जाएगा। अगर आप ये टेबल बना सकते हैं, डायरेक्ट फार्मूला से आपकी वैल्यू भी आ जाएगी। पर इस तरीके से याद रखना काफ़ी आसान होता है, इसीलिए मैंने ये जो तरीका है वो अपने पुराने वीडियो में बनाया हुआ है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमको गिवन है कि कुछ बच्चे हैं, उनका डेली पॉकेट मनी उनको कितना मिलता है वो गिवन है, और उसकी जो मीन वैल्यू है वो हमको दे रखी है कितनी है, अठारह। तो हमको जो मिसिंग फ्रिक्वेंसी एफ है ये फाइंड करनी है। तो फटाफट से हम अपनी टेबल बना लेते हैं और उसके बाद जो मीन का फॉर्मूला है वो हम लगा देंगे और इस तरीके से हमारा आंसर आ जाएगा। ग्यारह से तेरह, तेरह से पंद्रह, सात छः नौ तेरह, एफ पाँच और चार। और क्लास मार्क आपको पता है कैसे बनाते हैं, इन दोनों के बीच की वैल्यू यानी कि बारह, चौदह और सोलह, अठारह, बीस, बाईस और यहाँ पे आ जाएगा चौबीस।
तो यहाँ पर आपको गिवन है कि x बार, यानी कि मैं लिख दूंगा गिवन हमको दिया हुआ है x बार बराबर कितना है 18। अब इस डाटा की मदद से हम अपनी जो कैलकुलेशन है वो करेंगे। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करना चाहेंगे जो सेकंड वाला मीन वाला मेथड है, जो कि है अज्यूम्ड मीन मेथड। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया था कि कैलकुलेशन उससे हमारी इजी हो जाती है। तो अज्यूम्ड मीन में मैं सबसे पहले ए की वैल्यू मान लूँगा इस वाले को, इसको मैंने ए मान लिया। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमारे पास क्या आ जाएगा डी आई, और डी आई कितना होता है एक्स आई माइनस का ए। अब ए जो है वो आप देख सकते हैं कि हमने कितना लिया है 20, तो ये वैल्यू आ जाएगी माइनस का 8, ये वैल्यू आ जाएगी माइनस का 6, ये वैल्यू आ जाएगी माइनस का 4, ये वैल्यू आ जाएगी माइनस का 2, ये 0, ये प्लस का 2, ये प्लस का 4। अब ये सब निकालने के बाद आपको फटाफट से एक और कॉलम बनाना पड़ेगा जो कि किसका आएगा एफ आई डी आई का। तो F I into D I कितना आ जाएगा, यहाँ से माइनस का 56 और यहाँ से आएगा सिक्स इंटू सिक्स माइनस का 36, यहाँ से आएगा नाइन इंटू फोर माइनस का 36, यहाँ से आएगा थर्टीन इंटू माइनस टू यानी कि माइनस का 26, यहाँ से आएगा एफ इंटू जीरो जीरो और यहाँ से आएगा पाँच इंटू दो दस और यहाँ से आएगा चार इंटू चार सोलह। और ये हम निकाल लेंगे यहाँ से सिग्मा हमारा एफ आई डी आई, और sigma F I D I हम निकाल लेते हैं फटाफट से। तो ये आ जाएगा दस और सोलह छब्बीस, तो वो इससे कट गया। अब ये बचे इनको कैलकुलेट करने के लिए पचास और तीस अस्सी और तीस एक सौ दस और अठारह एक सौ अट्ठाईस, तो माइनस का वन ट्वेंटी एट ये आ गया है। अब यहाँ से हम सिग्मा एफ आई निकाल लेते हैं, वो मुझे दिख रहा है कितना आएगा, सात और छः तेरह, तेरह और नौ बाईस, बाईस और तेरह पैंतीस, पैंतीस और पाँच चालीस, चालीस और चार चवालीस, प्लस एक एफ भी है तो वो भी आएगा, चवालीस प्लस एफ इसकी वैल्यू आ गई। अब एक्स नकली बार पहले हम निकालेंगे जैसा कि मैंने आपको सिखाया है, वो आएगा sigma F I into D I upon sigma F I. ये वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर दो, ये कितनी आ रही है वन माइनस का one twenty eight upon forty four plus F. अब आपको पता है कि नकली बार से असली बार पे कैसे जाते हैं, तो उसके लिए हमको कैलकुलेशन बताइए एक्स बार इक्वल टू कितना हो जाएगा, जो आपने इसके साथ किया उसका उल्टा इसके साथ कर दो, तो एक्स एन बार में आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पे माइनस ए किया था तो इसके साथ क्या कर देंगे प्लस ए कर देंगे बस। तो ये कितना आ गया माइनस का one twenty eight upon forty four plus F plus ये कितना है ए की वैल्यू बीस, तो बीस हमने यहाँ पे डाल दिया, दिस इज इक्वल टू अठारह हमको गिवन है। अब इसको हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। सॉल्व करने के लिए आप बीस को इधर पहुंचाएंगे तो माइनस का टू बचेगा, माइनस का one twenty eight upon forty four plus का एफ, ये इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा, ये आ जाएगा सिक्सटी फोर। तो यहाँ से आप देख रहे हैं, इसको मैं यहाँ पे सॉल्व करता हूँ, फोर्टी फोर प्लस एफ, जब मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा ये आ जाएगा सिक्सटी फोर के बराबर, तो एफ की वैल्यू मुझे दिख रही है कितनी आ गई है ट्वेंटी।
तो इस तरीके से इसका आंसर हो गया है ट्वेंटी। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। ये हुआ हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर में बोल रहा है कि एक हॉस्पिटल में एक डॉक्टर ने तीस वुमेन की हार्ट बीट को रिकॉर्ड किया और उसका डाटा हमारे सामने इस तरीके से है और हमको बताना है कि इसका जो मीन हार्ट बीट्स पर मिनट है वो कितना होगा। तो आप देखिए कि डाटा आपके सामने इस तरीके से है, 65 से 68 की हार्ट बीट पर मिनट दो लोगों की है, 68 से 671 चार की है, इस तरीके से पूरा डाटा है। तो हमको मीन बताना है। फटाफट से हम पहले तो अपनी क्लास बना लेंगे, फिर अपनी एफ आई बना लेंगे। और अब क्लास मार्क आपको पता है कि इन दोनों के बीच वाली वैल्यू आती है। अब 65 और 68 के बीच में कौन आता है, 66.5। अगर आपको क्लास मार्क में दिक्कत आती है तो आप क्या करो, 65 और 68 का निकालना है तो दोनों को ऐड कर दो और डिवाइड बाय टू कर दो, तो आपका 66.5 आ जाएगा। इसी तरीके से आप इसका कर सकते हो, बट अब मुझे पता है कि तीन तीन का गैप है तो इधर कितना आ जाएगा 69.5। इसी तरीके से यहाँ पे तीन का गैप इसमें कर दूंगा तो 72.5। इसी तरीके से यहाँ पे आ जाएगा 75.5, 78.5, 78.5 के बाद 81.5 और यहाँ पे आ जाएगा 84.5। अब ये तो हुआ हमारा एक्स आई। अब हमको मीन निकालना है तो हम डायरेक्ट मेथड से नहीं निकालेंगे क्योंकि कैलकुलेशन मुझे दिख रही है काफ़ी टफ हो जाएगी, इसीलिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं दूसरे मेथड से निकालने की कोशिश करूँगा। तो दूसरे मेथड में सबसे पहले तो हमको मानना पड़ेगा ए, तो हम इस वाली वैल्यू को हमारा ए मान लेते हैं। अब जैसे ही हमने इसको ए माना तो आप देख सकते हैं कि <clears throat> डी आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी। तो डी आई की वैल्यू आती है एक्स आई माइनस ए। तो 66 में से अगर 75 माइनस होता है तो आता है माइनस का 9, तो ये आ जाएगा माइनस का 9, ये आ जाएगा माइनस का 6, ये आ जाएगा माइनस का 3, ये 0 और ये प्लस का 3, ये प्लस का 6 और ये प्लस का 9। अब अगर आप चाहो तो आप इसके अलावा और एक और स्टेप ले सकते हो। ये तो देखो स्टेप डेविएशन हो गया। अगर आप चाहो तो इसी में अगर मैं कॉमन फैक्टर 3 से डिवाइड कर दूं तो यहाँ पे मैं डी आई की जगह फिर यू आई भी ले सकता हूँ और यू आई कितना हो जाएगा, U I will be D I by H, और एच की वैल्यू मैंने कितनी ले ली है 3, तो ये आ गया माइनस का 3, ये आ गया माइनस का 2, ये आ गया माइनस का 1, ये 0, ये प्लस का 1, ये प्लस का 2, ये प्लस का 3, यानी कि हम पहुंच चुके हैं स्टेप डेविएशन मेथड पे। अब एक्स बार निकालने के लिए आपको पता है कि एक्स बार इक्वल टू नकली बार, और नकली बार के बाद जो आपने एक्स आई के साथ किया है उसका उल्टा इसके साथ कर दो, तो पहले एच का मल्टीप्लाई और प्लस ए। अब नकली बार कैसे निकालते हैं, तो एक्स एन बार बराबर होता है sigma F I U I upon sigma F I.
फटाफट से sigma F I U I निकाल लेते हैं। सिग्मा एफ आई तो मुझे पता है कितना आने वाला है, क्योंकि सवाल में दिया है तीस लोगों का डाटा है, तो ये कितना आ जाएगा थ्री जीरो थर्टी। अब sigma F I U I के लिए आप देख लो तीन इंटू माइनस दो, तो यहाँ पे मैं बना देता हूँ एक कॉलम और, जिसको कि हम बोल रहे हैं एफ आई यू आई। तो एफ आई यू आई की वैल्यू मुझे दिख रही है ये वाली की, इसमें कर देंगे तो माइनस छः आ जाएगा पहली बार में, फिर दूसरी बार में माइनस दो इंटू चार यानी कि माइनस का आठ, फिर तीसरी बार में तीन इंटू माइनस एक यानी कि माइनस का तीन, फिर ये जीरो, फिर एक इंटू सात यानी कि सात, फिर दो इंटू चार यानी कि आठ, और फिर तीन इंटू दो यानी कि छः। तो ये कितना आ गया है sigma F I U I, छः और आठ। तो आप देखिए आठ इससे चला जाएगा, छः इससे चला जाएगा, यानी कि माइनस तीन प्लस सात यानी कि प्लस का चार आ गया। सिंपल सी कैलकुलेशन आ गई। तो एक्स एन बार मुझे आता हुआ दिख रहा है एफ आई यू आई यानी कि चार अपॉन सिग्मा एफ आई यानी कि थर्टी, जो कि हो गया है दो बाय पंद्रह। अब इस वैल्यू को मैं यहाँ पर पुट कर दूंगा तो दो बाय पंद्रह मल्टीप्लाइड बाय एच की वैल्यू मैंने ली हुई है तीन, तो ये हो जाएगा तीन और प्लस ए, तो ए मैंने लिया हुआ है सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव। अब ये जो है वो कितना हो जाएगा, इससे कट जाएगा पांच बार, और ये होता है two by five zero point four, तो seventy five point five plus zero point four आ गया है, which is equal to seventy five point nine. ये है हमारा आंसर और ये है हमारा एक्स बार की वैल्यू। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फोर होता है। आई होप कि आपको समझ में आया हो कि कैसे हम अपनी कैलकुलेशंस को आसान करते हैं। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव में बोल रहा है कि एक रिटेल मार्केट है जहां पे एक फ्रूट वेंडर मैंगोस बेच रहा है बॉक्स में पैक करके। अब जो बॉक्स है उसके अंदर मैंगोस की जो क्वांटिटी है वो वेरी कर रही है। बोल रहा है कि पचास से बावन जो नंबर ऑफ मैंगोस हैं, ऐसे पंद्रह बॉक्स हैं, तिरपन से पचपन, एक सौ दस बॉक्स हैं। इस तरीके से डाटा पूरा हमारे सामने है। तो हमको जो डाटा है उसका मीन बताना है और हमको बताना है कि कौन सा मेथड हम इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पे फिफ्टी टू, फिर ये फिफ्टी थ्री, यहाँ पे फिफ्टी फाइव है, फिर ये फिफ्टी सिक्स। तो ये जो डाटा है वो डिसकंटिन्यूअस डाटा है। जैसा कि मैं Statistics के पहले के वीडियोस में बता चुका हूँ कि डिसकंटिन्यूअस डाटा अलग होता है, कंटिन्यूअस डाटा अलग होता है। अब देखो हमको मीन फाइंड करना है और मीन फाइंड करने के लिए हमको क्लास मार्क की जरूरत पड़ती है। अगर हमारे पास एक्स आई आ जाता है तो हमारा जो मीन है वो निकाल सकते हैं हम, क्योंकि एफ आई हमको गिवन है। अब डिसकंटिन्यूअस डाटा को काफ़ी बार हमको कंटिन्यूअस डाटा में कन्वर्ट करने की जरूरत पड़ती है, जैसा कि नाइन्थ क्लास के वीडियोस में आपने देखा होगा। बट यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ कि हमको करने की कोई ज़रूरत नहीं है, यानी कि डिसकंटिन्यूअस को कंटिन्यूअस करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि क्लास मार्क डिसकंटिन्यूअस का और कंटिन्यूअस का दोनों का सेम ही आएगा और हमको सिर्फ क्लास मार्क से मतलब है। तो आप इस डाटा को डायरेक्ट इस्तेमाल करके फटाफट से अपना मीन निकाल लो। इसीलिए आप देखो कि यहाँ पे हमने डाटा लिख लिया, यहाँ पे हमने एफ आई लिख लिया। अब क्लास मार्क आपको पता है, इन दोनों के बीच वाली वैल्यू यहाँ पे आएगा फिफ्टी वन, यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी थ्री, सॉरी यहाँ पे आ जाएगा 54, यहाँ पे आ जाएगा तीन तीन के गैप से चलेगा 57, यहाँ पे आ जाएगा 60 और यहाँ पे मुझे दिख रहा है आ जाएगा 63। अब मुझे मीन निकालना है, तो मीन निकालने के लिए मैं यहाँ पे सूटेबल मेथड इस्तेमाल करूँगा। मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे कैलकुलेशन काफ़ी लंबी आने वाली है, तो क्यों ना मैं तीन तीन का गैप दिख रहा है तो स्टेप डेविएशन का इस्तेमाल कर लूँ। स्टेप डेविएशन से फ़ायदा क्या होगा कि कैलकुलेशन काफ़ी ईजी हो जाएगी। तो इसको हमने अपना ए मान लिया और इसको ए मानने से आप देखो कि हमको एक बार एच और मानना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख रहे हो कि तीन जो है वो कॉमन फैक्टर है, तो हम फटाफट से यू आई की वैल्यू लिख देते हैं। यू आई कितना हो जाएगा, एक्स आई माइनस का ए अपॉन का एच। अब ये कितना आ जाएगा, तो 51 आप यहाँ पे रखोगे, 51 में से 57 जाएगा तो माइनस का 6 बचेगा और उसको 3 से डिवाइड कर देंगे तो माइनस का 2 आ जाएगा। 54 रखोगे माइनस का 3 आएगा और उसको 3 से डिवाइड कर देंगे माइनस का 1 आएगा, ये 0 आएगा, ये प्लस का 1 मुझे दिख रहा है, ये प्लस का 2 मुझे दिख रहा है। अब ऐसा करने के बाद हमको sigma F I D I के लिए एफ आई डी आई की वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी। एफ आई डी आई नहीं, इस बार एफ आई यू आई है, तो एफ आई यू आई की वैल्यू और कैलकुलेट कर लेते हैं, वो कितनी आ रही है। तो माइनस टू इंटू पंद्रह कर देंगे, माइनस का तीस आ जाएगा, माइनस वन इंटू ये आएगा तो माइनस का एक सौ दस आ जाएगा, ये वाली वैल्यू तो जीरो हो जाएगी, ये वैल्यू हो जाएगी प्लस का एक सौ पंद्रह और ये वैल्यू हो जाएगी प्लस का पचास। यहाँ से आप sigma F I U I फटाफट से फाइंड कर लो तो कितना आएगा, माइनस एक सौ दस और प्लस एक सौ पंद्रह, तो इन दोनों से प्लस का पाँच बच गया और इन दोनों से प्लस का बीस बच जाएगा, यानी कि प्लस का ट्वेंटी फाइव ओवरऑल आ गया। और सिग्मा एफ आई हमको सवाल के अंदर गिवन है, क्या गिवन है या नहीं फटाफट से देख लेते हैं। नहीं गिवन है तो वो भी हमको फाइंड करना ही पड़ेगा। तो पंद्रह और एक सौ पैंतीस डेढ़ सौ, डेढ़ सौ और ये हो गया है एक सौ चालीस, तो एक सौ नब्बे, चार सौ मुझे दिख रहा है कि सिग्मा एफ आई आने वाला है। आप देख लो पंद्रह और एक सौ पैंतीस डेढ़ सौ और ये आ जाएगा एक सौ चालीस, एक सौ नब्बे, दो सौ नब्बे, हाँ ठीक है चार सौ। तो अब हम फटाफट से एक्स बार ओरिजिनल निकालेंगे, उसके लिए पहले हम नकली वाला निकाल लेते हैं। तो एक्स एन बार की वैल्यू कितनी आ जाएगी, sigma F I U I upon sigma F I, और ये मुझे दिख रहा है कितना आ गया पच्चीस अपॉन चार सौ, और ये कट जाएगा इससे वन अपॉन ये आ जाएगा वन और ये आ जाएगा पंद्रह, यानी कि सिक्स, वन अपॉन सिक्सटीन। और यहाँ पे अब हम इसको पुट कर देंगे तो जो एक्स आई के साथ हुआ है उसका उल्टा हम नकली वाले के साथ कर देंगे, यानी multiply by H plus A. अब ये जो वैल्यू है वो कितनी आ रही है फटाफट से सॉल्व कर लेंगे। एक्स एन बार जो है वो आ गया one by sixteen multiplied by H हमारे पास था थ्री और प्लस ए हमारे पास था फिफ्टी सेवन।
फिफ्टी सेवन। तो ये कितना हो जाएगा? थ्री बाय सिक्सटीन प्लस का फिफ्टी सेवन। अब वन बाय सिक्सटीन की वैल्यू होती है point zero six two five, तो आप इसको लगभग लगभग पॉइंट जीरो सिक्स थ्री मान लो और इसका मल्टीप्लाई थ्री में कर दोगे तो ये आ जाएगा पॉइंट वन नाइन के करीब, और इसको आप फिफ्टी सेवन में ऐड कर दोगे तो ये आ जाएगा fifty seven point one nine is the correct answer. इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फाइव हो चुका है। मुझे उम्मीद है कि आपको कैलकुलेशन समझ में आई होगी। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमको एक मोहल्ले के पच्चीस घरों का डेली का खर्चा दिया हुआ है। यहाँ पे बता रहा है कि सौ से डेढ़ सौ रुपये डेली जो खर्च करते हैं ऐसे चार घर हैं, डेढ़ सौ से दो सौ डेली जो खर्च करते हैं वो पांच घर हैं। इस तरीके से आपके सामने पूरा डाटा है। तो हमको इसका मीन बनाना है। फटाफट से हम इसको पहले अपनी क्लास बना लेते हैं, फिर हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने क्लास और उनकी फ्रिक्वेंसी बना ली है। अब क्लास मार्क आपको पता है कि इन दोनों के बीच का होता है, और जो कि यहाँ पे मुझे दिख रहा है कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, फिर पचास का गैप है तो वन सेवेंटी फाइव, फिर टू टू फाइव, फिर टू सेवन फाइव और फिर थ्री ट्वेंटी फाइव। अब मीन निकालने के लिए आप खुद ही देख सकते हैं कि यहाँ पे स्टेप डेविएशन मेथड सबसे अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इन सब का एक कॉमन फैक्टर है जो कि मुझे दिख रहा है ट्वेंटी फाइव। तो फटाफट से मैं स्टेप डेविएशन के लिए यू आई की वैल्यू निकालने की कोशिश करूंगा, जो कि होती है एक्स आई माइनस का ए अपॉन का एच। अब यहाँ पे हम एच कितना ले रहे हैं, तो यहाँ पे हम लिख देंगे एच हमने ले लिया है ट्वेंटी फाइव और ए मैं ले लेता हूँ इस वाली वैल्यू को, तो ये हो गया है हमारा ए, तो ए हो गया है टू ट्वेंटी फाइव। अब आप फटाफट से यू आई की वैल्यू कैलकुलेट कर लें। एक सौ पच्चीस अब आप एक्स आई की वैल्यू रखोगे और उसमें से दो सौ पच्चीस माइनस जाएगा तो माइनस का सौ बचेगा, और माइनस का सौ को पच्चीस से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे आएगा माइनस का चार। एक सौ पचहत्तर रखोगे तो माइनस का पचास बनेगा और अपॉन पच्चीस से करेंगे तो माइनस का दो, यहाँ पे आएगा जीरो, यहाँ पे आएगा प्लस का दो और यहाँ पे आएगा प्लस का चार। तो इस तरीके से हमारे पास यू आई आ चुका है। अब हम फटाफट से U I into F I निकाल लेंगे, जिससे कि कैलकुलेशन करने में हमको आसानी होगी। तो चार इंटू माइनस चार कितना आ जाएगा, माइनस सोलह, पाँच इंटू माइनस दो यानी कि माइनस दस, बारह इंटू जीरो जीरो, प्लस दो इंटू दो चार, प्लस चार इंटू दो आठ। तो अब हमको sigma F I U I निकालना पड़ेगा, तो वो कितना आ रहा है, अब देखो आठ और चार होता है बारह, तो आठ और चार बारह है तो वो इससे कट गया, यहाँ पे बच गया प्लस दो और माइनस सोलह प्लस दो यानी कि माइनस का फोर्टीन। सिग्मा एफ आई भी मुझे निकालना पड़ेगा, वो मुझे पता है कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि पच्चीस घरों की बात कर रहे हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि हमने सारी वैल्यूज निकाल ली हैं। अब हम फटाफट से अपना मीन निकाल लेते हैं। तो मीन जो है उसके लिए हम फॉर्मूला लगा देंगे, एक्स बार हमारा असली मीन है, तो सबसे पहले हम नकली मीन निकाल लेंगे जो कि होता है एक्स एन बार। मैंने पिछले वीडियोस में बताया कि कैसे हम नकली से असली की तरफ पहुंचेंगे। तो नकली मीन जो है वो क्या आ जाएगा, sigma F I U I upon sigma F I. इससे ये कितना आ रहा है, माइनस का फोर्टीन अपॉन का ट्वेंटी फाइव। ये हमने सारी वैल्यूज पुट कर दी हैं। अब इस वैल्यू को जब आप ऊपर ले जाओगे यानी कि यहाँ पे, तो एक्स बार कितना होता है, एक्स एन बार नकली से असली जाने के लिए जो आपने एक्स आई के साथ किया है उसका उल्टा एक्स एन बार के साथ कर दो, तो पहले एच का मल्टीप्लाई फिर प्लस का ए, तो ये कितना हो जाएगा एक्स एन बार यानी कि माइनस का fourteen upon twenty five multiplied by H यानी कि प्लस का ट्वेंटी फाइव एच की वैल्यू यहाँ पर आप देख सकते हैं, और ए की वैल्यू प्लस की टू टू फाइव, ये इससे कट जाएगा two two five minus fourteen plus two two five बचा जो कि आ गया है प्लस का टू वन वन। तो इस तरीके से two one one is our answer जो कि है क्वेश्चन नंबर सिक्स का मीन। तो ये था question number six, I hope कि आपको समझ में आया हो। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोल रहा है कि कंसंट्रेशन ऑफ एस ओ टू जो हवा में पाई गई पार्ट्स पर मिलियन के हिसाब से, उसका डाटा तीस अलग अलग मोहल्ले में कलेक्ट किया गया और आप देख रहे हैं कि डाटा आपके सामने है, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो जीरो से जीरो पॉइंट जीरो फोर तक चार मोहल्ले पाए गए और जीरो पॉइंट जीरो फोर से जीरो पॉइंट जीरो एट तक नौ मोहल्ले पाए गए। इस तरीके से हमको mean concentration of S O two बतानी है। तो फटाफट से हम अपना जो डाटा है उसकी क्लास बना लेंगे, क्लास के बाद फ्रीक्वेंसी बना लेंगे। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हमको क्लास मार्क बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप देखिए कि जीरो पॉइंट जीरो जीरो से जीरो पॉइंट जीरो फोर के बीच में कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू, इधर आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। अब चार चार के गैप में आप देख सकते हैं कि zero point one zero, zero point one four, zero point one eight और जीरो पॉइंट टू टू। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो क्लास मार्क है उसकी जो वैल्यूज हैं वो पॉइंट्स में आ रही हैं, तो कैलकुलेशन काफ़ी टफ हो जाएगी। और जब भी कैलकुलेशन टफ होती है तो हम हमेशा स्टेप डेविएशन मेथड के साथ जाना चाहेंगे। अब स्टेप डेविएशन मेथड के लिए आपको यू आई कैलकुलेट करना पड़ेगा, जो कि होता है X I minus A upon का एच। अब यहाँ पे एच कौन सा लें वो सोचना पड़ेगा। सबसे पहले तो हम इसको ए मान लेते हैं, तो उससे अब हम देखते हैं कि एच कितना लेना है। तो आप देखो कि जब आप एक्स आई यानी कि जीरो पॉइंट जीरो टू में से ए माइनस करोगे यानी कि जीरो पॉइंट वन जीरो, तो वो कितना आ जाएगा, माइनस ऑफ जीरो पॉइंट जीरो एट। इसी तरीके से दूसरी बार जब आप जीरो पॉइंट जीरो सिक्स में से जीरो पॉइंट वन जीरो माइनस करोगे तो वो आ जाएगा माइनस का जीरो पॉइंट जीरो फोर। तो आप देख रहे हो कि जीरो पॉइंट जीरो फोर जो है वो एक कॉमन फैक्टर दिख रहा है, इसीलिए मैं एच की वैल्यू कितनी ले लेता हूँ, एच बराबर जीरो पॉइंट जीरो फोर और ए तो हमने लिया हुआ है कितना हमारे पास जीरो पॉइंट वन जीरो।
तो क्योंकि मेरी कैलकुलेशन मुझे दिख रही है इस वजह से मैं इन वैल्यूज को ले रहा हूं। तो आप देखिए कि ये कितना आ जाएगा, 0.02 में से जब आप 0.10 माइनस करोगे तो आएगा माइनस का 0.08 और इसको आप डिवाइड किससे करना चाह रहे हो, 0.04 से। पॉइंट से पॉइंट चले जाएंगे और ये कितना आ जाएगा माइनस का 2। इसी तरीके से यहाँ पे आ जाएगा माइनस का 1, यहाँ पे आएगा 0, यहाँ पे प्लस का 1, यहाँ पे प्लस का 2, यहाँ पे प्लस का 3। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको पता है कि हमको यू आई एफ आई निकालना पड़ेगा, तो यू आई का मल्टीप्लाई मैंने किस में कर दिया है, एफ आई में। तो ये कितना आ जाएगा माइनस का टू इंटू फोर यानी कि माइनस का एट, माइनस का वन इंटू नाइन यानी कि माइनस का नाइन, जीरो इंटू नाइन यानी कि जीरो, वन इंटू टू यानी कि टू, टू इंटू फोर यानी कि एट और थ्री इंटू टू यानी कि सिक्स। अब आपको पता है कि एक्स बार निकालना है और यहाँ पे हम स्टेप डेविएशन सबसे पहले क्या निकालेंगे, नकली एक्स बार, जो कि कितना होता है sigma F I U I upon sigma F I. Sigma F I आप लोग देख सकते हैं सवाल में गिवन था कि 30 घर हैं तो एफ आई की वैल्यू सिग्मा की कितनी हो जाएगी 30। इसकी वैल्यू फटाफट से निकाल लेते हैं। ये कितना आता हुआ दिख रहा है माइनस आठ, तो माइनस आठ तो इससे चला गया, प्लस का छः और प्लस का दो प्लस का आठ और माइनस का नौ यानी कि माइनस का वन। ये किसकी वैल्यू है sigma F I U I की। इसको हम यहाँ पे पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा माइनस का वन अपॉन तीस। अब एक बार एक्स एन बार आ गया तो हम इसमें यहाँ पे पुट कर देंगे X N bar multiplied by, मैंने आपको बताया था कि जैसा एक्स आई के साथ होता है उसका उल्टा एक्स एन बार के साथ हो जाता है। तो यहाँ पे एच डिवाइड हुआ है तो यहाँ पे एच मल्टीप्लाई हो जाएगा, वहाँ पे ए माइनस हुआ है तो यहाँ पे ए प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पे हम एक्स एन बार की वैल्यू रख देंगे जो कि है माइनस वन बाय थर्टी और this is equal to zero point zero four H की वैल्यू रख दी प्लस ए यानी कि जीरो पॉइंट वन जीरो। अब वन बाय थर्टी जो है आप देखो वन बाय थ्री कितना होता है जीरो पॉइंट थ्री थ्री और वन बाय थर्टी यानी कि इसमें एक टेन का डिवाइड और तो वन बाय थर्टी जो हो जाएगा this is equal to zero point zero three three और इसका मल्टीप्लाई किससे कर रहा है पॉइंट जीरो फोर से। तो फटाफट से आप करके देख लो, point zero four multiplied by zero point zero three three multiplied by point zero four, तो ये दो जीरो इधर से, दो तीन जीरो इधर से, एक दो तीन जीरो इधर से, दो जीरो इधर से, ये आ जाएगा थर्टी थ्री इंटू फोर छियासठ और एक सौ बत्तीस यानी कि वन थर्टी टू, और इसमें कितना आ जाएगा एक दो तीन चार पाँच जीरो, तो one thirty two upon five zero, तो इसको हम लिख सकते हैं एक दो तीन जीरो तो इसमें चले जाएंगे, ये आ जाएगा point zero zero one three two. तो इसको हम राउंड ऑफ करके लिख सकते हैं point zero zero वन थ्री टू को आप पॉइंट जीरो जीरो वन ही लिख सकते हो, प्लस यहाँ पे कितना है पॉइंट वन जीरो, और ये माइनस का है तो ये भी माइनस का आएगा। यहाँ से कैलकुलेशन मुझे दिख रही है, ये आ जाएगा, इसको आप दो जीरो और दे दो तो ये आ रहा है point nine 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 which is the correct answer. तो इस तरीके से थोड़ा सा कैलकुलेशन आपको लग सकता है कि काफ़ी ज़्यादा है, बट इस तरीके की कैलकुलेशन आपको करना आनी चाहिए। ये हुआ क्वेश्चन नंबर सेवन। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट में बोल रहा है कि क्लास टीचर ने इस तरीके से चालीस बच्चों की एक टर्म की एब्सेंट्स का रिकॉर्ड बनाया और बोल रहा है कि जीरो से छः दिन जो बच्चे एब्सेंट रहे ऐसे ग्यारह बच्चे थे, छः से दस दिन जो बच्चे एब्सेंट रहे ऐसे दस बच्चे थे, दस से चौदह दिन जो बच्चे एब्सेंट रहे ऐसे सात बच्चे थे। इस तरीके से पूरा डाटा आपके सामने है और हमको मीन बताना है। तो आप सबसे पहले तो एक चीज नोटिस कर सकते हैं कि ये जो क्लास का साइज है वो डिफरेंट है। यहाँ पे छः का गैप है, यहाँ पे चार का है, यहाँ पे चार का है, यहाँ पे वापस से छः का है, यहाँ पे आठ का, यहाँ पे दस का, यहाँ पे दो का। तो मीन निकालते समय सबसे पहले तो आपको दिक्कत की बात नहीं है कि क्लास साइज भले ही अलग अलग है, बट मीन का जो तरीका है वो वही रहेगा। तो यहाँ पे आप देखोगे इन दोनों का बीच का कितना आ जाएगा क्लास मार्क तीन, छः और दस के बीच में कितना आता है आठ, दस और चौदह के बीच में बारह, चौदह और इसके बीच में बीस के बीच में सत्रह, इसके बीच में आ जाएगा चौबीस, इसके बीच में आएगा थर्टी थ्री और इसके बीच में आ जाएगा थर्टी नाइन। तो अब आप देख सकते हैं कि कैलकुलेशन जो है वो कैसी होने वाली है। क्या कैलकुलेशन काफ़ी टफ है? टफ तो नहीं है, बट हम इसको और आसान कर सकते हैं। तो हम स्टेप डेविएशन का मदद करेंगे, तो डी आई निकाल लेंगे। डी आई जो है उसके लिए क्या करना पड़ता है, तो इसको मैं मान लेता हूँ मेरा क्या है ये ए। तो अगर ये ए है तो फटाफट से हम क्या बोलेंगे, डी आई बराबर कितना होता है एक्स आई माइनस का ए। तो यहाँ पे सत्रह में तीन में से सत्रह जाएगा तो यहाँ पे आएगा माइनस का चौदह, यहाँ पे माइनस का नौ, यहाँ पे माइनस का पाँच, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे प्लस का सात, यहाँ पे प्लस का सोलह, यहाँ पे प्लस का ट्वेंटी टू। यह हुआ डी आई। अब आपको पता है कि आपको क्या निकालना पड़ेगा, एफ आई डी आई. ग्यारह इंटू माइनस का चौदह आप करोगे तो ग्यारह का मल्टीप्लाई करने का सबसे आसान तरीका है, चौदह को जैसे ग्यारह से करना है तो चार एक और एक और चार पाँच, तो वन फिफ्टी फोर आ गया है ये। फिर उसके बाद पाँच का मल्टीप्लाई, फिर उसके बाद नौ का मल्टीप्लाई इससे, तो ये माइनस का वन फिफ्टी फोर, ये माइनस का नब्बे और ये आ गया माइनस का थर्टी फाइव और ये जीरो, ये आ गया प्लस का ट्वेंटी एट, ये आ गया सोलह इंटू तीन यानी कि प्लस का अड़तालीस और ये आ गया ट्वेंटी टू इंटू वन यानी कि ट्वेंटी टू। अब sigma F I D I निकालना पड़ेगा। सिग्मा एफ आई तो हमको मालूम है कितना हो जाएगा, क्योंकि सवाल में हमको गिवन है कि कितने बच्चों का, चालीस बच्चों का निकाला है, तो इसीलिए हम यहाँ पे कितना लिखेंगे, ये वैल्यू हमें पता है कितनी आएगी फोर्टी।
<clears throat> ये कितना आ रहा है, तो आप देखो 28 जब इससे जाएगा तो यहाँ पे माइनस का 7 छोड़ जाएगा। मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। अब 48 और 22 कितना हो गया है, तो वो आप देख रहे हैं ये दोनों जुड़ के कितने हो जाएंगे, प्लस का 70, प्लस का 70 जब इससे जाएगा तो ये बचेगा माइनस का 20, माइनस का 27 हो गया और 27 इसमें जुड़ेगा तो 161, माइनस का 181 हो चुका है, तो ये हो गया माइनस का 181। अब इसको हम पुट कर देंगे माइनस वन एट्टी वन, ये हमारा आ गया नकली एक्स बार, माइनस का वन एट्टी वन अपॉन का 40। अब एक्स बार असली निकालना है तो एक्स एन बार में जो एक्स आई के साथ किया इसका उल्टा यहाँ पे कर देंगे, यानी कि प्लस का ए। तो एक्स एन बार कितना आ गया, माइनस का one eighty one, one eighty one upon forty plus का ए यानी कि 17। अब ये कितना आ जाएगा, तो इसके लिए आप कैलकुलेट करके देखो, ये लगभग इससे कट जाएगा। इसको अगर मैं 180 मान लूँ तो ये 0 और ये आ जाएगा नौ बटे दो, साढ़े चार, तो ये लगभग लगभग माइनस फोर पॉइंट फाइव के समथिंग आएगा अप्रोक्सीमेटली, और प्लस का 17। तो ये जो वैल्यू है 17 में से 4 गए 13 और पॉइंट फाइव गए ट्वेल्व पॉइंट फाइव के अप्रोक्स आ जाएगी। तो हम लिख सकते हैं दिस इज अप्रोक्सीमेटली 12.5। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 8 हुआ। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 9 में बोल रहा है कि लिटरेसी रेट है 35 सिटीज़ की, जो कि इस तरीके से बता रहा है कि 45 से 55% की जो लिटरेसी है वो 3 शहरों में पाई गई, 55 से 65% की जो लिटरेसी है वो 10 शहरों में पाई गई। इस तरीके से आपके पास पूरा डाटा है, आपको मीन निकालना है। आप समझ रहे हैं कि किस तरीके से हम सबसे पहले तो अपनी क्लास बनाएंगे, फिर फ्रीक्वेंसी की टेबल बनाएंगे, फिर क्लास मार्क आपको पता है कि इन दोनों के बीच वाली वैल्यू होती है, तो आप देख सकते हैं 50 इसका आ गया, 60 इसका आ गया, बड़ा ही आसान है। अब क्योंकि मुझे दिख रहा है कि इन सब में एक कॉमन फैक्टर है जो कि 10 का है, तो मैं स्टेप डेविएशन की मदद से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहूँगा। स्टेप डेविएशन के लिए फटाफट से हम पहले क्या निकाल लेंगे, यू आई, जो कि होता है एक्स आई माइनस का ए अपॉन का एच। अब ए सबसे पहले मानना पड़ेगा, तो मैंने इसको ए मान लिया है, और एच आप देख रहे हैं बहुत आसान है, एच हमने ले लिया है 10 का और ए हमारे पास कितने का आ गया है 70 का। फटाफट से हम सारी वैल्यूज यहाँ पर रख देंगे तो हमारी कैलकुलेशन आ जाएगी। 50 में से जब 70 माइनस होगा तो माइनस का 20 बचेगा, और माइनस के 20 से जब हम 10 का डिवाइड दे देंगे तो माइनस का 2, यहाँ पे माइनस का 1, यहाँ पे 0, यहाँ पे प्लस का 1, यहाँ पे प्लस का 2, ये हमारा आ गया यू आई। अब यू आई आने के बाद हमको U I into F I निकालना पड़ेगा, तो वो कितना आ जाएगा, माइनस का 2 इसमें करेंगे तो माइनस का 6, माइनस का 1 इसमें करेंगे तो माइनस का 10, जीरो इसमें करेंगे तो जीरो, वन इसमें करेंगे तो प्लस का एट और टू इसमें करेंगे तो प्लस का सिक्स। ये आप देख रहे हैं एफ आई यू आई आ गया है। अब sigma F I U I निकालना पड़ेगा, तो वो कितना आ रहा है, आठ और छः चौदह और यहाँ पे माइनस सोलह, तो माइनस का टू मुझे दिख गया है। और सिग्मा एफ आई के लिए मैं क्या करूँगा, थर्टी फाइव सिटीज़ हैं तो मुझे पता है कि सिग्मा एफ आई जो है वो कितना आ जाएगा, sigma F I equal to thirty five. तो फटाफट से हम एक्स बार निकालने के लिए पहले नकली वाला एक्स बार निकाल लेंगे, तो एक्स एन बार बराबर कितना आ गया है, माइनस टू अपॉन प्लस का थर्टी फाइव। अब एक्स बार निकालने के लिए क्या करते हैं, तो एक्स एन बार जैसा एक्स आई के साथ किया है उसका उल्टा इसके साथ कर दो, तो पहले एच का मल्टीप्लाई फिर प्लस का ए, तो ये कितना आ गया है माइनस का two upon thirty five multiplied by H की वैल्यू कितनी है दस और प्लस ए की वैल्यू कितनी है सत्तर। फटाफट से इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, तो ये मुझे दिख रहा है कि इससे कट जाएगा, पाँच से कटेगा दो बार और पाँच से कटेगा सात बार, तो ये आ गया माइनस का फोर बाय सेवन प्लस का सेवेंटी। अब वन बाय सेवन होता है जीरो पॉइंट वन फोर और इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से, तो ये आ जाएगा अट्ठाईस और फाइव सिक्स, तो ये लगभग पॉइंट फाइव सिक्स आ जाएगा। तो इसमें हम seventy minus point five six जब कर देंगे तो ये आ जाएगा sixty nine point four four percent approximately is the literacy का मीन। तो ये हुआ हमारा आंसर। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर नाइन हो चुका है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। तो ये था exercise 14.1 का सॉल्यूशन। आप लोग अगर अभी तक व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन नहीं करे हैं तो व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन जरूर कर लीजिए, क्योंकि सारी अपडेट्स आपको वहाँ पे लाइव मिलती हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट आता है या फिर आपको कोई बात करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। इन दोनों की ही जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में आ रही होगी। वीडियो कैसा लगा आप लोग comment करके ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने मिला है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप इस वीडियो को भी अपने दोस्तों के साथ share करें जिससे कि उनकी भी मैथ्स काफ़ी स्ट्रांग हो जाए और उनको मैथ्स में कोई दिक्कत ना आए। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।